Hello guys, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel TS Agri Academy में। दोस्तों हम लोग आज डिस्कस करेंगे BSc AG 4th semester का जो एक सब्जेक्ट है फंडामेंटल ऑफ agricultural metrology यानी कृषि मौसम विज्ञान के बारे में। तो गाइस अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों यहाँ पर जो कि agriculture metrology का आपका सब्जेक्ट है उसके बारे में टॉप 25 से 30 क्वेश्चंस हैं जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं और आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने हर एक साथी के साथ शेयर करें। दोस्तों हमारा यहाँ पर पहला क्वेश्चन रहेगा कि मानसून किस भाषा का शब्द है। दोस्तों मानसून किस भाषा का शब्द है? मानसून जो है ना हमारा वो अरबी भाषा का शब्द है। मानसून हमारा अरबी भाषा का शब्द है। ओके गाइस, इसके बाद नेक्स्ट होगा कि तापमान और आर्द्रता का मापन किससे करते हैं। दोस्तों तापमान और आर्द्रता का मापन हम लोग किससे करते हैं? वो किससे करते हैं? वो करते हैं थर्मोग्राफ यंत्र द्वारा, थर्मोग्राफ यंत्र द्वारा। ठीक है गाइस, नेक्स्ट है कि तापमान मापन पैमाना कौन कौन से हैं, यानी कि जो तापमान के मापन पैमाने हैं दोस्तों वो कौन कौन से हैं, कौन कौन से हैं? वो हैं हमारे फ़ारेनहाइट, ठीक है, डिग्री सेल्सियस और केल्विन, ठीक है, तथा केल्विन, ये हमारे तापमान नापने के जो पैमाने हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 4 होगा कि केल्विन पैमाने में परम शून्य का मान क्या होता है। दोस्तों केल्विन पैमाने में परम शून्य का मान क्या होता है? वो होता है 273.15 या 459.60 डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है, यह सेंटीग्रेड है और केल्विन भी। ठीक है, नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा कि वायु तापमान का मापन करते हैं। वायु के तापमान का मापन हम लोग किससे करते हैं? किससे करते हैं? थर्मोमीटर द्वारा। ठीक है गाइस, थर्मोमीटर द्वारा। गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और इससे पहले आपकी एक क्लासेस हो चुकी है जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग वहां जाकर के वो वीडियो वॉच कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड क्वथनांक किस तापमान पैमाने में होता है? दोस्तों 100 डिग्री जो सेंटीग्रेड क्वथनांक होता है किस में होता है? वो होता है सेल्सियस में। ठीक है, सेल्सियस पैमाने में होता है। नेक्स्ट है कि सेल्सियस पैमाने में गलनांक बिंदु होता है। दोस्तों सेल्सियस पैमाने में गलनांक बिंदु क्या होता है? वो होता है 0 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, 0 डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट है कि निम्न दाब केंद्रों में हवाएं चलती हैं। दोस्तों निम्न दाब केंद्रों में हवाएं कौन सी चलती हैं? वो चलती हैं वामावर्त, वामावर्त हवाएं चलती हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा रहेगा कि क्वेश्चन नंबर हमारा जो है वो है 9। दिया गया है कि उच्च दाब केंद्रों में जो हवाएं चलती हैं दोस्तों कौन सी चलती हैं? जो उच्च दाब केंद्रों में हवाएं चलती हैं दोस्तों वो चलती हैं हमारी दक्षिणावर्त, ठीक है, दक्षिणावर्त हवाएं चलती हैं। नेक्स्ट है कि वायु दाब पैमाने के उपकरण कौन कौन से हैं? दोस्तों वायु दाब पैमाने के उपकरण कौन कौन से हैं? वो हैं जल तथा पारा आधारित बैरोमीटर, ठीक है, जल और पारा आधारित बैरोमीटर। इसके बाद में एनीराइड बैरोमीटर या बैरोग्राफ, ठीक है, इतने हमारे जो हैं वायु दाब नापने के उपकरण हैं। नेक्स्ट होगा कि वायु दाब नापने की इकाइयाँ कौन कौन सी हैं? दोस्तों वायु दाब नापने की इकाइयाँ कौन कौन सी हैं? वो हमारा नेक्स्ट है कि जल तथा पारा स्तंभ की ऊंचाई, जल तथा पारा स्तंभ की ऊंचाई डाइंस प्रति वर्ग सेंटीमीटर, बार और मिलीबार तथा पास्कल और न्यूटन प्रति वर्ग मीटर, ये हमारी वायु दाब नापने की इकाइयाँ हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कृषि संबंधी कार्य किस पर निर्भर करते हैं? दोस्तों कृषि संबंधित कार्य किस पर वो करते हैं? मानसून पर निर्भर करते हैं। नेक्स्ट है कि भारतीय कृषि को अन्य किस नाम से जानते हैं? दोस्तों भारतीय कृषि को मानसून का जुआ भी कहते हैं। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा रहेगा कि नाइट्रोजन, ऑक्सीजन तथा आर्गन किस प्रकार की गैसें हैं? दोस्तों जो है नाइट्रोजन, ऑक्सीजन तथा आर्गन किस प्रकार की गैसें हैं दोस्तों? ये हैं स्थिर गैसें, ठीक है, स्थिर गैसें नेचुरल, ठीक है। नेक्स्ट है कि परिवर्तनशील गैसें कौन कौन सी होती हैं? परिवर्तनशील गैसें कौन कौन सी हैं? वो है हमारी नियॉन, ओजोन, हाइड्रोजन और हीलियम, ठीक है, वह CO2, वह CO2, ये हमारी परिवर्तनशील गैसें हैं। इसके बाद में नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि कौन सी गैस मानव जीवन को संरक्षित करती है? दोस्तों कौन सी गैस मानव जीवन को संरक्षित करती है? वो करती है ओजोन गैस मानव जीवन को संरक्षित करती है। नेक्स्ट होगा कि ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है? गाइस ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है? वो पाई जाती है समताप मंडल में, ओजोन परत पाई जाती है समताप मंडल में, ठीक है। नेक्स्ट होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है कि चक्रवात तथा प्रतिचक्रवात की घटनाएं किस मंडल में होती हैं? चक्रवात तथा प्रतिचक्रवात की घटनाएं हमारी क्षोभ मंडल में होती हैं गाइस, ठीक है, क्षोभ मंडल में होती हैं। इसके बाद में नेक्स्ट रहेगा, नेक्स्ट में दिया है कि कौन सी गैस ऑक्सीजन का अपर रूप है? दोस्तों कौन सी गैस ऑक्सीजन का अपर रूप है? वो है ozone gas, ozone gas. Guys अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। नेक्स्ट है कि वायुमंडल की जिस परत में हम निवास करते हैं उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? उसे कहते हैं क्षोभ मंडल, ठीक है, उसे कहते हैं क्षोभ मंडल या ट्रोपोस्फेयर, ठीक है। नेक्स्ट है कि कैनली हैवीसाइड परत किस मंडल में होती है या पाई जाती है? दोस्तों किस में पाई जाती है? वो पाई जाती है आयन मंडल में, आयन मंडल में। ओके गाइस, आयन मंडल में कैनली हेवी साइड परत पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा रहेगा, दिया गया है कि हीलियम परत किस मंडल में पाई जाती है? दोस्तों हीलियम परत किस मंडल में पाई जाती है? वो पाई जाती है क्षोभ मंडल में, क्षोभ मंडल में पाई जाती है। इसके बाद में नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा कि मौसम संबंधी सभी घटनाएं किस मंडल में घटित होती हैं? दोस्तों मौसम संबंधी सभी घटनाएं किसमें होती हैं? वो भी हमारी क्षोभ मंडल में ही घटित होती हैं। नेक्स्ट होगा question number 23। Guys please आप सभी लोग हमारा थोड़ा सा सपोर्ट ज़रूर करें, जो कि हम आपके लिए इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं उसका कुछ प्रॉफिट हमें भी दें। प्लीज़ गाइस सपोर्ट ज़रूर करें हमें भी, और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों 23 रहेगा कि पृथ्वी की सतह पर परिवर्तित विकिरण और पृथ्वी की सतह पर पड़ने वाली विकिरण के अनुपात को क्या कहते हैं? दोस्तों क्या कहते हैं? वो कहते हैं हम लोग अल्बिडो, ठीक है, अल्बिडो, अल्बिडो कहते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा कि सिर्फ आकाश से आने वाली सौर विकिरण को मापा जाता है। दोस्तों जो आकाश से सौर विकिरण आती है उसे किसके द्वारा मापा जाता है? उसे मापा जाता है डिफ्यूजोग्राफ द्वारा, डिफ्यूजोग्राफ द्वारा मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि सर्वाधिक अल्बिडो किस में पाया जाता है? सर्वाधिक अल्बिडो किस में पाया जाता है? किस में पाया जाता है? वो दोस्तों पाया जाता है ताज़ा बर्फ में। सर्वाधिक अल्बिडो जो है दोस्तों वो ताज़ा बर्फ में पाया जाता है, जो कि 0.9 तक होता है, 0.9 तक, ठीक है। नेक्स्ट कि सबसे कम यानी कि न्यूनतम अल्बिडो किस में पाया जाता है? वो पाया जाता है चारकोल में, जो कि 0.04, जिसका जो पैमाना है 0.04। नेक्स्ट होगा क्वेश्चन नंबर 27। गाइस 27 जो हमारा है कि सौर विकिरण के मापन का प्रमुख उपकरण है। सौर विकिरण के मापन का जो प्रमुख उपकरण है गाइस वो है हमारा पायरोमीटर, पायरोमीटर। गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और इससे पहले metrology की आपकी एक क्लास अपलोड हो चुकी है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग वहां जाकर वो क्लास वॉच कर सकते हैं। गाइस क्वेश्चन नंबर हमारा लास्ट रहेगा 28 दिया है कि समताप मंडल में गर्म होने का क्या कारण है। दोस्तों समताप मंडल को गर्म होने का क्या कारण होता है? दोस्तों क्या है? ओजोन परत द्वारा अल्ट्रावायलेट किरणों का अवशोषण, ठीक है, ओजोन परत द्वारा अल्ट्रावायलेट किरणों का अवशोषण, जिससे कि हमारा समताप मंडल हीट होता है। गाइस अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके बाद में हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे। तब तक के लिए हमें दें इजाज़त। ओके गाइस, प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक शेयर दबा के करें। Thanks for watching. So मिलेंगे हम लोग एक नेक्स्ट वीडियो में। Okay guys.